हाई फ्रेंड्स मैं हूँ खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि फ्रेंड्स अगर आपको इंस्टाग्रम स्टोरी पर पॉल वोट का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है सो फेक्टकर करने के बाद हैं grouped gonna go stop बेταलें यहां से कोई वहाइए लेती हुए फोट अब सोbei क्लिक करने के बाद फेक्ट दिस्योक्त में फोटो SELECT कर लेती हूं मैंने यह फोटो ले लिया हुआ है फोटो लेने के से कोई भी आप क्योशन कर सकते हैं अगर आपको यह पॉल वोट का ओप्शन शो नहीं हो रहा है तो कैसे लहाँ अज की वीडियो में मैं आपको इह बताने वाली हूं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्रेब करें वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको है यहां का स्क्रिंशोट लेकर रख लेना है एंड स्क्रिंशोट लेने के बाद है फ्रेंड्स आपको क्या करना है आपको प्लेस्टर उपन कर लेना है और आपको सर्च बार में इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है और यहां से आपको इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है अगर अपनी इंस्टाग्राम को अपडेट नहीं कर रखा है आपको अपने profile icon पे आ जाना है three line में आ जाना है और setting में आ जाना है यहाँ पर आपको help को option शोगा help वाली option पे click कर देना है उसके बाद आपको reported problem वाली option पे click कर देना है और उसके बाद आपको send feedback वाली option पे click कर देना है इस पे click करने के बाद है friends आपको gallery पे click करने और आपने जो screenshot लिया था उसे यहां पर add कर लेना है add करने के बाद यहां पर कुछ issue लिखना है वो में बता देती हूं आपको क्या लिखना है यहां पर है friends आपको लिख देना है hi instagram team my instagram story poll vote option not showing so please provide me this option as soon as possible thank you इतना लिखने के बाद है friends आपको submit option मिल जाते उपर की और आपको submit पे click कर देना है और यह feedback instagram team के पास चला जाएगा और वह कुछ ही time में है आपको one या two days के अंदर या फिर उससे भी कम time में है आपको है जो instagram story पर poll vote option provide कर देंगे तो इस तरीके से friends आप भी instagram में poll vote option को ला सकते अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए तो please वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को subscribe करें thank you for watching in this video